हेलो दोस्तो विल्कम टू सीई एंटर्टेन्मेंट दोस्तो इस दुनिया में ऐसे बहुत सारे राज है जो अब तक सुलज नहीं पाए है और उनी में से एक है स्री लंका की आदम पहार दुनिया भर के साइंटिस्ट इस पहार के रहसे को जानने की कोशिश कर रहे तो चले दोस्तो शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो लेकिन दोस्तो उससे पहले सब्सक्राइब कीज़े हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करें सो फ्रेंट्स लेट स्टार्ट स्री लंका की आदम पहार यह एडमस्पिक के नाम से भी जाना जाता है यह पहार बहुत ही डेंजरेस है और बहुत ही रहसे माई है इस पहार के चूटी पर एक बहुत ही रहसे माई बड़ा प्यार का निशान पाया गया है जिसे हर धरम के लोग पवित्र मानते हैं स्री लंका की मुसल्मानों का मानना है कि यह पैर का निशान प्रिथिवी का आदी मानत हजरत अदम का है और सिर्फ स्री लंका की मुसल्मान इने दूस्टरे देश के मुसल्मान भी इसे मानते है इसलिए ये पाहर और पाहर पे पाए गाए पैक के निशान को मुसल्मान स्रद्धा की नजर से देखते है इस पाहर के चोटी तक पहुचना बहुत ही मुश्किल है इस पाहर के चोटी में जाने का जो रस्ता है वो एक जंगल से होकर जाता है और ये जंगल बहुत ही जहरेले की रेमकोर से भड़ा हुआ है और ये पाहर इतना उच्छा है कि दुनिया के कई लोग इसे विधिवी का उच्छा पाहर मानते है इस पाहर पे चलना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि साल में सिर्फ तीन या चार मैंने इस पाहर में चला जा सकता है साल के बाकी समय ये पाहर बादला से गिरा हुआ रहता है इस पाहर पे इवन बतुता मारको पूलो जैसे कई हस्तिया चलने आये थे दोस्तो ये पाहर और इस पाहर पे पाई गया पैर के निशान को लेकर मार्कुलस ओक्सलेर ने एक बुक लिक है जिसका नाम है दस सेक्डिट फूट्प्रेंट यहां पर भी उन्होंने इस पाहर का जिक्रे किया है और उन्होंने कहा कि यह पाहर बहुत ही रहसे मही है इस पाहर के चोटी पर एक प्लेन जगा है जहां पर एक आठ फोट की पत्थर है और उस पत्थर पे यह पैर का निशान पाया गया है तो उमीदें दोस्तों आपको आज का हमारा ये वीडियो अच्छे लगागा तो लाइक कॉमेंट और श्रेल ज़रूर करें और खुबाइ ची वोन नेक्स्ट वीडियो